Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों ये बहुत ही अल्टीमेट वीकेंड रहा, बहुत ही अल्टीमेट। मतलब मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा है कि मैं सच में जाग रहा हूँ या मैं सपना देख रहा हूँ। बट मेरे भाई बिटकॉइन अट्ठाईस हजार डॉलर्स के ऊपर। इनफैक्ट अगर तुम देखोगे तो जो ऑल टाइम हाई मारा है ना बिटकॉइन ने, ऑल टाइम हाई मतलब अभी के लिए अट्ठाईस हजार चार सौ अस्सी डॉलर्स। ओके, और अब हम लोग जो है वो एकदम ऐसा इंच भर दूर है हमारे गैप को फिल करने से। अब वो गैप जो है वो अट्ठाईस सात सौ दस डॉलर्स पे है। ओके, हार्डली थोड़ा सा दूर, और अभी भी बहुत से लोग जो है वो वहां शॉर्ट लगा के बैठे होंगे। बड़ा सिंपल सी बात है, क्योंकि उनको पता है कि बिटकॉइन गैप फिल करेगा और वापस नीचे जाएगा। और मेरे भाई ऐसा नहीं होगा। हाँ, हम लोग नीचे जाएंगे फॉर श्योर, बट अट्ठाईस हजार सात सौ दस को विक मार के नहीं, हम लोग नीचे जाएंगे कम से कम नहीं तो तीस हजार से थोड़ा ऊपर जाके। ओके, अब क्यों तीस हजार से ऊपर जाएंगे वो समझ लेते हैं। सो सबसे पहले तो अगर तुम देखोगे बिटकॉइन ने ये एक्चुअली यार एक चीज और, ये वीकली क्लोज है बिटकॉइन का। ओके, तो ये तो डेफिनेटली देखना बनता है, क्योंकि तुम्हें अगर याद होगा तो बहुत क्रिटिकल रेजिस्टेंस थी अपने पास। अब वो क्रिटिकल रेजिस्टेंस जो थी ना वो थी S M A two hundred. Okay, bitcoin ने वो S M A two hundred break की ही नहीं थी, और अब अगर तुम देखोगे तो इतनी मैसिव ग्रीन कैंडल उस वीकली मूविंग एवरेज को चीरती हुई निकली है। ओके, बहुत बहुत बुलिश। ओके, अब करना क्या है, उस एवरेज का रीटेस्ट, रीटेस्ट करके वापस भैया वही थोड़े दिन रुको, एक दो तीन हफ्ता चाहे दो महीने, बोर करो लोगों को और हमें टाइम दो और एक्यूमुलेट करने का, और वहां से रैली जो है वो शुरू होनी चाहिए। ओके, अब रही बात गैप्स की, तो डेफिनेटली अपने पास अब गैप्स काफी सारे हैं। एक गैप हम लोग ऊपर क्लोज कर रहे हैं, बट मेरे भाई नीचे दो बहुत बड़े गैप्स अब जो है वो खुले छोड़े हैं। तो तुम देख सकते हो हम लोगों ने सत्ताईस दो सौ से लेके सत्ताईस नौ सौ, सो ये एक गैप है और ये नीचे बहुत ही मैसिव गैप है। ओके, तो अब अगर हम लोग समझे कि होना क्या चाहिए, ओके, हमारी थ्योरी के हिसाब से, तो भैया हमारी थ्योरी के हिसाब से सबसे पहले बिटकॉइन आए नीचे सत्ताईस हजार दो सौ डॉलर्स को टेस्ट करे एक बार। ओके, टेस्ट करके वापस ऊपर की तरफ निकले, तीस हजार डॉलर्स के ऊपर जाए, सब लोग एकदम एक्सट्रीम ग्रीड में आ जाए। क्योंकि मैंने जो काफी लोगों के वीडियोस भी देखे थे, इनफैक्ट वो गैरेथ सोलवे, वो काफी बड़े ट्रेडर है, तो वो सब लोग यही फंडे दे रहे थे कि जब बिटकॉइन तीस हजार डॉलर के ऊपर चला जाएगा ना तो वहां पे हम लोग जो है वो बुलिश हो जाएंगे। ओके, तब अपने पास कोई ऐसा लेवल नहीं है कि आपको सोचना है कि भैया बिटकॉइन वहां से रिवर्स होगा। और मैं वही कह रहा हूँ, जब ऐसी लोग बातें करते हैं और ऐसे बड़े-बड़े लोग जब ऐसी बातें करते हैं तो बिटकॉइन उसका उल्टा ही करता है। सो हमें वही करना है। ओके, जहां पे सब बुलिश हो जाएंगे, एक्सट्रीम ग्रीड में चले जाएंगे, जैसा कि हम लोग अभी देख रहे हैं, वहां से मेरे भाई हम लोग जो है वो शॉर्ट की तैयारी कर लेंगे। ओके, अभी बिल्कुल नहीं, अभी यार पोर्टफोलियो अच्छा खासा ग्रीन चल रहा है, मतलब सब कुछ ऐसा छलांग मार मार के ऐसा डबल डबल डिजिट्स के गेन दे रहा है, तो क्यों पंगे लेने। ओके, बट एक चीज अगर तुम नोटिस करोगे तो बिटकॉइन जरूर सॉलिड पंप दे रहा है, बट ALTCOINS नहीं दे रहे। क्यों, वो भी हम लोग डिस्कस करते हैं, बट पहले एक बार चलते हैं कि बिटकॉइन क्यों ऐसे पंप दे रहा है। तो बिटकॉइन एक तो, अ, वीकली कैंडल नौ महीने के बाद इतनी बुलिश क्लोज कर रहा है, दो सौ वीक मूविंग एवरेज के ऊपर, वो जबरदस्त है। अब जब ये हो गया है तो गोल्डमैन जैसे बैंक्स आगे आके बोल रहे हैं कि बिटकॉइन बेस्ट परफॉर्मिंग एसेट है। जब माइकल सेलर हर रोज बता रहा था तब इन लोगों ने भाव नहीं दिया। <laughs> ओके, जब Profit Traders भी बता रहे थे तब भी इन लोगों ने भाव नहीं दिया। आई होप जिन लोगों ने दिया वो सॉलिड प्रॉफिट्स में है, आज हमारे परिवार का हिस्सा है, बट ये लोग ठीक है। ओके, बट हाँ, अब क्यों बिटकॉइन अट्ठाईस हजार के ऊपर है वो तुम यहाँ देख सकते हो। बैंक्स की धज्जियां उड़ गई है। Silver gate, Silicon Valley Bank, एक और था, ठीक है। तो ये तीन बैंक जो गए, अब सिर्फ ये तीन नहीं गए, उसके बाद चौथा creditsuisse, उसकी भी बैंड बजी। creditsuisse के बाद एक सौ छियासी बैंक्स और है जिनके पास पैसा ही नहीं है, वन एटी सिक्स बैंक्स। तो मेरे भाई फेड इतना पैसा प्रिंट करेगा ना इन सबको बचाने के लिए कि तुम सोच भी नहीं सकते। ओके, एक सौ नब्बे बैंक्स टोटल हो गए। तो मेरे भाई तीन सौ बिलियन डॉलर्स जो है वो फेड ने प्रिंट किया, वो इकोनॉमी में डाला, वो इन बैंक्स को दिया कि भैया तुम बच जाओ, तुम गए तो पूरा देश ले डूबोगे। ओके, और इसी के चलते लोगों को समझ में आ रहा है कि भैया बैंक में पैसा रख के कोई फायदा नहीं है। जिन लोगों ने नहीं समझा, तुम देखो अर्जेंटीना में इन्फ्लेशन रेट हंड्रेड परसेंट से ऊपर है, इंडिया में महंगाई छह से सात परसेंट है सिर्फ, तब भी हम लोग कितना चिल्लाते हैं, यहाँ हंड्रेड परसेंट है। उनकी करेंसी की कोई वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू नहीं। अगर उन्होंने बिटकॉइन बाय किया होता तो मेरे भाई आज की डेट में सॉलिड गेन्स में होते, चाहे देश की बैंड बच गई बट उनकी नहीं बचती। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं थोड़ा सा पैसा वहां चाहिए। ओके, और बहुत बड़ी न्यूज, जैसा कि हम लोग, अ, creditsuisse की बात कर रहे थे, सो creditsuisse जो है उसने बोला कि भैया दो बिलियन डॉलर में हमें कोई भी एक्वायर कर लो। Justinsun कहता मैं तुझे डेढ़ बिलियन डॉलर दूंगा। सही है, वो बंदा हीरो है यार। ओके, तो वो बार्गेनिंग के मूड में था। अब अगर वो बाय कर लेता ना creditsuisse, तो crypto के लिए इतनी सॉलिड और इतनी जबरदस्त न्यूज हो जाती कि हम लोग आज अट्ठाईस हजार नहीं शायद अड़तीस हजार पे बिटकॉइन तो देखते। ओके, सीजी के पास भी अच्छा मौका था। आई विश कि यार वो लोग बाय करते, क्योंकि एनीवेज हम लोगों को एक बैंक चाहिए जहां से crypto trading जो है वो आसान हो सके, बट नहीं, यूबीएस या मैं कहूँ यूएस ने डबल दिए पैसे कि तुमको डेढ़ चाहिए, डेढ़ का तुम सवा तीन बिलियन डॉलर्स लो, और उन्होंने बाय कर लिया है। अब स्विट्जरलैंड जो है वो इमरजेंसी मेजर्स ले रहा है ताकि यूबीएस जो है वो टेक ओवर कर सके creditsuisse को। बट अगेन गवर्नमेंट के लिए अच्छी न्यूज और बैंक्स के लिए बहुत ही बदतर न्यूज। और मुझे ये डर है कि आज जब बैंक्स ओपन होंगे यूएस में तो क्या हालत होने वाली है। ओके, इसीलिए हम लोग देख सकते हैं कि बिटकॉइन में इतना तगड़ा पंप आ रहा है, और इस सब के बाद पंप और अच्छा हो सकता था अगर ये कुछ और अच्छी बात कर देता कि बिटकॉइन बेच दो, ये कर दो, बट नहीं यार, इसलिए वो बात की नहीं। ओके, अगेन बहुत सॉलिड, uh, बॉटमिंग इंडिकेटर है ये। ओके, जब जब ये आदमी जागता है तब तब बिटकॉइन जो है वो तगड़ी रैली करता है। सो जब तक, uh, crypto है, I wish ये रहे और ये हमेशा क्रिटिसाइज करता रहे। ओके, और इसके बाद अगर हम लोग ओवरऑल crypto market देखें, और ओवरऑल crypto market से पहले अगर स्टॉक मार्केट भी देखें, क्योंकि फ्यूचर्स ओपन हो गए हैं, वो ग्रीन में है, सबको समझ में आ रहा है कि पैसा छपने वाला है, कोई भी बाईस तारीख का वेट नहीं कर रहा है जब फेड आएगा और ये फेड जेरोम पॉल आएंगे और आके बताएंगे कि वो कितने परसेंट रेट हाइक कर रहे हैं। बट लोगों को उससे फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि जब इतना पैसा तुम बैंक्स को दे रहे हो और तुम कल को गवर्नमेंट मतलब तुम पब्लिक को बोलो कि भैया हम लोग रेट बढ़ा रहे हैं ताकि तुम्हें इंटरेस्ट जो है वो महंगा पड़े, तो वो बेवकूफी ही। सो सब वही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस बार शायद हम लोग रेट हाइक ना देखें और प्रॉब्ली अगले कुछ महीनों तक हम लोग रेट हाइक ना देखें, क्योंकि बैंक्स की तो कमर टूट गई है। ओके, सो ये फ्यूचर्स जो है वो तगड़े ग्रीन में है। वहीं पे हम लोग अगर देखते हैं तो crypto भी दो परसेंट ऊपर है, बिटकॉइन तो भाई अलग ही चल रहा है, ethereum रेड में है। अगेन मैं वही कह रहा हूँ, ALTCOINS रैली क्यों नहीं कर रहे वो समझते हैं। तो ALTCOINS रैली क्यों नहीं कर रहे, उसका कारण है bitcoin dominance. Okay, so usually वो चार्ट यहाँ रहता है, बट I don't know कि वो क्यों नहीं है यहाँ, बट हम लोग देख सकते हैं। सो ये अगर तुम देखोगे तो ये है बिटकॉइन, uh, डोमिनेंस। ओके, ओके, और डब्ल्यू से ये ऐड हो जाता है ना, राइट, परफेक्ट। तो हम लोग इसको यही रखते हैं। तो ये रहा बिटकॉइन डोमिनेंस। और बिटकॉइन डोमिनेंस अगर तुम देखोगे तो उसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है ना, अब ये भी इतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नहीं है, तो अड़तालीस तक स्टिल बिटकॉइन को आना है।
ओके, उसके पहले वो एक बार ही यहाँ से रिवर्स हुआ है। सो आई होप, और हम सबको होप करनी चाहिए कि भैया बिटकॉइन डोमिनेंस जो है वो यहाँ से मुड़ जाए, क्योंकि अगर यहाँ से मुड़ेगी तभी ALTCOINS रैली दिखा पाएंगे। बट अभी के लिए ऐसा कुछ दिख नहीं रहा। तुम देख सकते हो बहुत ही सॉलिड मूव है डोमिनेंस में, होपफुली 48% तक ये जाए, ओके, 48.44, और वहां से ये डोमिनेंस जो है वो रिवर्स हो। और जैसे ये रिवर्स होगी तुम देख सकते हो ALTCOINS तगड़ी रैली दिखाने वाले हैं। ओके, और इसका मतलब क्या है, देखो जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ पोर्टफोलियो 40 30 30 हो, क्योंकि सबसे पहले पैसा कहाँ आ रहा है, बिटकॉइन में, इसीलिए बिटकॉइन की डोमिनेंस ऊपर जा रही है। बाद में लार्ज कैप्स में तो डोमिनेंस थोड़ी कम होगी, फिर स्मॉल कैप्स में क्योंकि डोमिनेंस बॉटम पे होगी। ओके, सो अभी भी ALTCOINS बाय करना बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अच्छे ALTCOINS पकड़ो। हमने बहुत, आई थिंक 2-3 महीने पहले भी एक वीडियो बनाई थी टॉप के ALTCOINS, तो वो जरूर देखो वीडियो। जिन लोगों ने तब देखी थी भैया वो पैसा ऑलरेडी डबल कर चुके हैं, सो मैं तुम्हें भी वही सजेस्ट करूंगा। ओके, और लास्ट में एक और न्यूज, अब अगेन ये अभी भी crypto, अ, परिवार के ही मसले नहीं सुलझ रहे हैं, तो तुम यहाँ देखोगे तो डीफाई लामा जो है वो लोग अलग हो रहे हैं। ओके, अब बात हुई थी कि एल एल ए जो भी है लामा टोकन जो है वो लॉन्च किया जाए, बट सब लोग अग्री नहीं हुए, तो वो लोग अलग हो रहे हैं और लोग अभी भी कह रहे हैं कि लामा टोकन अगर आता है तो भैया दूर ही रहो। बट अगेन मैं वही नहीं समझ पा रहा हूँ भैया, डिफाई लामा एग्जैक्टली ऐसा कुछ करता नहीं है कि वो टोकन, अ, लॉन्च करे और फिर उसका कुछ एग्जैक्ट यूटिलिटी हो, राइट। तुम एक, अ, डेटा गवर्नेंस पोर्टल हो, तुम डेटा दिखा रहे हो, तो उसका तुम मोनेटाइज कैसे करोगे मुझे वो एग्जैक्टली नहीं पता। बट अगर हाँ आया भी तो मैं तो थोड़ा दूर ही रहूंगा उस टोकन से। काफी अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं जो हमें देखने हैं, जो हमें इन्वेस्ट करने हैं, बट ये नहीं। ओके, और ओवरऑल मार्केट बहुत अच्छी है। मैं तो वही कहूंगा यार अभी फ्रेश बाइंग बिल्कुल मत करो, बाइंग करने की जरूरत नहीं है। हम लोगों ने बहुत सस्ती चीजें बाई की है। कॉन्फ्लक्स ये टोकन रोके ले रहा है भैया, तगड़ा है ये टोकन, बट अगेन अभी भी बहुत तगड़ी रैली आनी बाकी है। सो मेरे भाई अभी तो होल्ड करो। ओके, बट एक चीज याद रखना, जैसे कि मैं बार बार वही कह रहा हूँ, हम लोग अब ना जो एक्सट्रीम ग्रीड में आ चुके हैं, सो मौसम थोड़ा ठंडा होगा, इमीडिएटली प्रॉब्ली ना हो, हम लोग तीस हजार डॉलर तक जाए और फिर वहां से मुड़े, वो हो सकता है, but you have to be prepared for it. Okay, और अगेन अब ज्यादा से ज्यादा हम लोग हायर लो ही बनाने वाले हैं और वर्स्ट केस सिनेरियो में वापस वही जा सकते हैं। ये वर्स्ट केस सिनेरियो है और हम लोगों ने बहुत प्रॉफिट्स लेके बाहर रखे हैं, वो लगेगा तो वापस री इन्वेस्ट करेंगे, नहीं लगेगा तो बिल्कुल बाइंग मत करो, शांति से साइड में बैठो। एक बार ये एक्सट्रीम ग्रीन हुआ, बिटकॉइन डोमिनेंस बॉटम पे आई, हम लोग लाइव ट्रेडिंग करना शुरू कर देंगे ताकि जो पैसा साइड पे पड़ा है उससे हम लोग अच्छे ALTCOINS पे ट्रेड्स ले सके और डेली का पैसा छाप सके।
ओके, सो बिल्कुल भी उत्सुक मत होना और पैसा मत डालना। और अगेन जिन लोगों ने बाइंग नहीं की है पहले, मेरे भाई तुम लोग डीसीए करो, तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। ओके, और आज वो दिन अच्छा नहीं है क्योंकि बिटकॉइन ने बहुत तगड़ी रैली दिखाई है, बट अगर तुम एक दो दिन पहले भी करते, एक दो दिन पहले नहीं एक हफ्ता पहले भी, तो उन्नीस पांच सौ परफेक्ट स्पॉट था क्योंकि वहां पे वो फ्यूचर्स का गैप था। ओके, ओवरऑल मार्केट बहुत परफेक्ट, मैं तो बहुत सॉलिड खुश हूँ। इससे अच्छा बिटकॉइन हमें और कोई तोहफा नहीं दे सकता। आई होप आप लोग भी खुश हो। कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.